हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। मैं महेश सर आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों ये वीडियो हमारा आपके परीक्षा में पूछे जा रहे क्वेश्चंस के लेवल व क्वेश्चंस के ट्रेंड्स पर आधारित एक महत्वपूर्ण वीडियो है। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें ताकि आप लोग भी अपने एग्जाम में अच्छे से अच्छा परफॉर्मेंस कर सकें। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा खेल प्रशिक्षण के क्षेत्र में। दोस्तों ये वीडियो पूरी तरह से आपके क्वेश्चंस के लेवल और क्वेश्चंस के ट्रेंड्स पर आधारित है। तो दोस्तों जिन लोगों का एग्जाम तेरह तारीख की शिफ्टों में लगा हुआ है वह लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें और एक बार वीडियो यानी इन सभी क्वेश्चंस का रिवीजन जरूर करें। द्रोणाचार्य पुरस्कार क्वेश्चन नंबर वन था दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? तो इसका सही आंसर होगा स्वामी दयानंद सरस्वती ने। दोस्तों इसके इर्द गिर्द सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। इसमें दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे भी हैं जो रिपीट भी हो रहे हैं। तो उस दृष्टि से दोस्तों हमने एक अच्छा प्रयास करके आप लोगों के लिए दोस्तों ये वीडियो बनाने की कोशिश की है ताकि आप लोग भी अपने एग्जाम में अच्छे से अच्छा परफॉर्मेंस कर सकें। अगला क्वेश्चन, साइमन कमीशन कब भारत आया? तो इसका सही आंसर होगा तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस में। अगला क्वेश्चन, जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर थे। तो चौबीसवें तीर्थकर कौन है दोस्तों? महावीर स्वामी। और इन्हें जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? तो ये प्रारंभ हुआ था नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को। अगला क्वेश्चन, अज्ञानी शब्द का पर्यायवाची होगा। तो अज्ञानी का पर्यायवाची मूर्ख भी होता है, मूढ़ भी होता है, अनजान भी होता है और अनभिज्ञ भी होता है। ये इतने हाईलाइटेड शब्द हैं दोस्तों जो आप लोगों के दोस्तों ऑप्शंस में दिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, गायत्री मंत्र का उल्लेख किस वेद में किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा ऋग्वेद। यहाँ से दो तीन क्वेश्चन के बारे में और चर्चा करेंगे दोस्तों। सामवेद को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। गद्य एवं पद्य वाला वेद यजुर्वेद है और कर्मकांड प्रधान जो वेद बोला जाता है दोस्तों वो अथर्ववेद है। इतना आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन, पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर होगा उदयन ने। अगला क्वेश्चन, कौटिल्य की विश्व प्रसिद्ध रचना का नाम है? तो अर्थशास्त्र। कौटिल्य के दो और नाम है जो आपको लोगों को ऑप्शंस में दिए जाते हैं दोस्तों, एक विष्णुगुप्त और एक चाणक्य। अगला क्वेश्चन, वादी का सही विलोम शब्द है? तो वादी का सही विलोम शब्द प्रतिवादी होगा। अगला क्वेश्चन, मौर्य शासक अशोक ने कलिंग पर कब आक्रमण किया था? तो ये क्या था दोस्तों? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। बाकी अशोक से, सम्राट अशोक से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे भी जा चुके हैं दोस्तों। एक दो चीज ध्यान रखिएगा, इनका दोस्तों एक नाम लोकप्रिय नाम देवनाम प्रियदर्शी भी था और इन्होंने दोस्तों धम्म नीति का प्रतिपादन किया था। इनके तेरहवें शिलालेख में दोस्तों कलिंग युद्ध का वर्णन भी है और ये बाद में दोस्तों बौद्ध धर्म के अनुयायी हुए थे। अगला क्वेश्चन, इक्तादारी प्रथा किसने प्रारंभ की थी? तो ये इल्तुतमिश ने की थी। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे दोस्तों जो भारतीय संविधान के मूल अधिकार से है।
क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में नागरिकों के मूल अधिकारों का वर्णन है तो अनुच्छेद 12 से लेकर अनुच्छेद 35 तक, और ये संविधान का भाग तीन है। और इसमें दोस्तों प्रारंभ सात मूल अधिकार थे, अब छह रह गए हैं। संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया है जो कि अनुच्छेद इकतीस में आता था। इतना आप लोग ध्यान रखेंगे, बार बार पूछा जा रहा है। अगला क्वेश्चन, अतिथि शब्द का पर्यायवाची है तो दोस्तों पाहुन, मेहमान, आगंतुक, अभ्यागत, ये सब अतिथि के दोस्तों पर्यायवाची हैं जो आप लोगों को ऑप्शंस में देखने को मिलते हैं। अगला क्वेश्चन, राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है और राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत तक ये अपने पद को धारण करते हैं। इनकी दोस्तों जो मिनिमम एज होनी चाहिए, यानी राष्ट्रपति पद की दोस्तों वो पैंतीस वर्ष होनी चाहिए, राज्यपाल की पैंतीस वर्ष होनी चाहिए, लोकसभा की पच्चीस होनी चाहिए, राज्यसभा की तीस होनी चाहिए, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में विधानसभा सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है? तो ये उत्तर प्रदेश का है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अतिवृष्टि शब्द का विलोम है तो अनावृष्टि होगा, अतिवृष्टि का अनावृष्टि होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोमनाथ मंदिर को किस मुस्लिम आक्रमणकारी ने लूटा? तो महमूद गजनबी हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि सीएजी से है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। क्वेश्चन है दोस्तों, सिजदा योमपोबोस प्रथा किसने चलवाई? तो इसका सही आंसर होगा बलबन ने। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुसार अवशिष्ट अधिकार किसके पास है? तो केंद्र के पास है। बाकी यहाँ से दोस्तों सूचियों में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, सेवन सूची पूछी जा चुकी है जो अधिकारों के बंटवारे से है, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, वहीं आठवीं सूची दोस्तों जिसमें बाईस भाषाओं का उल्लेख है। ये सब दोस्तों आठ तारीख के दोस्तों शिफ्टों में पीछे जा चुके हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्यपाल के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना का कार्य करता है तो केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन करता है, यानी सीएसओ। कभी कभी दोस्तों विकल्प में राष्ट्रीय सांख्यिकीय संगठन आप लोगों को देखने के लिए मिलता है जो कि कन्फर्म करता है, ध्यान रखिएगा। राष्ट्रीय आय की गणना का कार्य केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि पंचवर्षीय योजना से रिलेटेड है। क्वेश्चन है दोस्तों, पंचवर्षीय योजना का अंतिम प्रारूप कौन अनुमोदित करता है? तो राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा की जाती थी, एनडीसी, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल। आगे चलेंगे हम लोग, जो अगला क्वेश्चन हमारा जनरल साइंस से है। क्वेश्चन है दोस्तों, नेत्रदान में आंख का कौन सा भाग दान किया जाता है? तो कॉर्निया हमारा आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, माइक्रोफोन का आविष्कार किसने किया था? तो ग्राहम बेल ने किया था। अगला क्वेश्चन, रॉकेट का ऊपर जाना किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, समुद्री जल में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा लवण पाया जाता है? तो सोडियम क्लोराइड NaCl।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल में दैनिक मौसम परिवर्तन इनमें से किस मंडल में अधिक होता है? तो क्षोभ मंडल में। बाकी यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में गैस नाइट्रोजन हम लोग जानते हैं, उसके बाद ऑक्सीजन, फिर आर्गन, फिर कार्बन डाइऑक्साइड। क्षोभ मंडल हमारा सबसे निचला मंडल है, बादल इसी में बनते हैं, मौसम इसी में होता है, जो कि दोस्तों हम लोग इस क्वेश्चन को देखे हैं। इसके ऊपर समताप मंडल होता है, समताप मंडल के ऊपरी हिस्से में ओजोन परत का विस्तार है, जो सूर्य से निकलने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों से हमारी रक्षा करती है। समताप मंडल के ऊपर मध्य मंडल है, मध्य मंडल के ऊपर आयन मंडल है, जो रेडियो किरणों का प्रसारण करता है। उसके और लास्ट में सबसे ऊपर दोस्तों कौन सा है? बहिर्मंडल है। इतना आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग। बाल की खाल निकालना मुहावरे का अर्थ है बहुत छानबीन करना। बिल्कुल दोस्तों, कॉमन सेंस का क्वेश्चन हिंदी में पूछा ही जा रहा है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है, बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था? तो इसका सही आंसर होगा लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, अहमदिया आंदोलन के प्रवर्तक थे मिर्जा गुलाम अहमद। अगला क्वेश्चन, मुद्रा राक्षस नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? तो विशाख दत्त हैं। अगला क्वेश्चन, अशोक ने कलिंग पर कब आक्रमण किया था? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुप्तकालीन नवरत्न किसके दरबार में थे? तो चंद्रगुप्त द्वितीय यानी कि विक्रमादित्य। अगला क्वेश्चन, एक आंख से देखना मुहावरे का अर्थ है समान भाव से देखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी खाद्य श्रृंखला में प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं तो शाकाहारी होते हैं। यहाँ थोड़ा सा बात कर लेते हैं दोस्तों, क्योंकि यहाँ से कई क्वेश्चन बनते हैं। सबसे पहले दोस्तों उत्पादक आता है, जिसमें पेड़ पौधे आते हैं। ये इन्हें स्वपोषी भी कहा जाता है, क्योंकि ये प्रकाश संश्लेषण क्रिया के माध्यम से अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। उसके बाद दोस्तों इन पर जो निर्भर होता है उसे प्राथमिक उपभोक्ता कहा जाता है, यानी इनके पेड़ पत्तियों को जो खाकर अपने जीवन का निर्वाह करता है। उसमें कौन आते हैं दोस्तों? जैसे गाय हो गए, हिरण हो गए, ये सब प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं जो कि शाकाहारी होते हैं। और इनके ऊपर जो निर्भर होता है वो मांसाहारी होता है, जिसमें आपका गाय, शेर, चीता आएगा, उन्हें द्वितीयक श्रेणी का उपभोक्ता कहा जाता है। लास्ट में अब घटक आता है, जिसमें बैक्टीरिया और या बैक्टीरिया वगैरह दोस्तों आप लोग जानते हैं। ऐसे ही फिर फूड चेन की प्रक्रिया चलती रहती है। आगे चलेंगे हम लोग। फॉरवर्ड ब्लॉक पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो सुभाष चंद्र बोस ने की थी। आगे चलेंगे दोस्तों हम लोग। अगला क्वेश्चन है फॉरवर्ड ब्लॉक, दोस्तों ये हम लोग कर चुके हैं, जिसकी स्थापना सुभाष चंद्र बोस ने की थी। नेक्स्ट जनगणना से 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जनघनत्व यानी बताना दोस्तों जनसंख्या की घनत्व था तो 325 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट, खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में मापते हैं? तो कैलोरी में मापते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध गोमतेश्वर की मूर्ति कहाँ स्थापित है? तो श्रवणबेलगोला कर्नाटक में है, बार बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुलोम शब्द का विलोम होगा दोस्तों प्रतिलोम होगा होता है। अनुलोम शब्द का विलोम प्रतिलोम होता है। और लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, 9 दिसंबर 2021 को किस राज्य ने राष्ट्रीय महिला फुटबॉल चैंपियनशिप 2021 जीती? तो कौन सा राज्य है दोस्तों? मणिपुर है।
तो ये थे दोस्तों टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न जो आप लोगों के लिए तेरह तारीख की शिफ्टों में संभावित हैं। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, एक बार क्वेश्चंस का रिवीजन जरूर करें ताकि आप लोग भी अपने एग्जाम में अच्छे से अच्छा परफॉर्मेंस कर सकें। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़ें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस के साथ। Thanks for watching.